And today we will start motion of the earth, geography chapter third, motion of the earth. जो हमारी अर्थ है उसकी जो मोशन है, गतियां हैं और उसकी जो एक्टिविटी वो कैसे करती है। जो अर्थ है वो क्या है, east to west to east में क्या है, अराउंड होती है, घूमती रहती है, यह चक्कर लगाती रहती है सन के। As you know that the earth has two types of motion, namely rotation and revolution. जैसा कि मतलब आप सभी को हम जानते हैं कि क्या है, जो हमारी अर्थ है वह है टू टाइप से घूमती है, मोशन है, गति है दो प्रकार की उसकी जो गति है, एक है रोटेशन घूर्णन और दूसरी है रेवोल्यूशन परिक्रमण। मतलब जो रेवोल्यूशन है जो सन के चारों ओर ये चक्कर लगाती है। Rotation is the earth movement of the earth on its axis. जो रोटे, रोटेशन है वो क्या है, अर्थ जो अपनी जगह पर जहाँ ये अर्थ है ये वाली, ये सिर्फ यहीं पे जो है घूमती है, उसे बोलते हैं हम रोटेशन, रोटेट बोलते हैं। The movement of the earth around the sun in a fixed path और ऑर्बिट is called revolution. और इसके अलावा जो हमारी अर्थ है जो कि किसके, सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को मतलब चक्कर लगाती है, उसे बोलते हैं रेवोल्यूशन हम बोलते हैं। The axis of the earth which is an imaginary line makes an angle of sixty six and half degree with the orbital plane. जो क्या है, हमारी जो अर्थ है वह जो हमारी इमेजिनरी लाइन है, काल्पनिक जो रेखा है, इसके जो ऑर्बिट है उसको उसके सतह ऑर्बिट से इसके एंगल से ये sixty six and half degree पर क्या करती है, क्या बनाती है, एंगल बनाती है सिक्सटी सिक्स डिग्री का इमेजिनरी लाइन पर। The plane formed by the orbit is known as the orbital plane. और ये क्या है, जो प्लेन पे है समतल, जो इसका ऑर्बिट है कक्ष है के द्वारा बनाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, ऑर्बिटल प्लेन कहते हैं हम उसे। The earth revives receives light from the sun. जो अर्थ है वो सन से लाइट को लेती है। Due to the spherical shape of the earth. और अर्थ की क्या है, स्फेरिकल शेप, अर्थ की क्या है, गोले, एक आकार जो है गोले के समान है। Only half of the half of it gets light from the sun at a time. Figure three point two अभी मैं आपको दिखाऊंगी। The portion facing the sun experience day while the another half away from the sun experience night. जो क्या है, जो हमारी अर्थ है वो क्या है, सन से जो लाइट प्राप्त करती है, लेती है, उससे क्या है, सिर्फ एक आधे भाग पर ही जो सूर्य की जो लाइट उसके होती है और उस टाइम वहाँ पे क्या होता है, दिन होता है। और जो दूसरा पार्ट है जहाँ पर क्या होता है, सूर्य से दूर होता है, मतलब वो दूसरी साइड होता है, तो सूर्य सन की जो लाइट है उस तक नहीं पहुँचती, तो वहाँ क्या होती है, फिर नाइट होती है। The circle that divides the day from night on the globe is called the circle of illumination. और जो क्या है, ग्लोब, ग्लोब पर यह वृत्त जो दिन तथा मतलब जो अर्थ है यह रात और डे और नाइट को बांटता है, उसे क्या कहते हैं हम, इल्यूमिनेशन कहते हैं, प्रति प्रदीप्त वृत्त कहते हैं उसे। The circles circle does not coincides with the axis as you see in the figure 3.2. The earth take about 24 hours to complete one rotation around its axis. जो क्या है, अर्थ जो है हमारी, वह यह वृत्त जो है सर्कल है, यह क्या है, अक्ष के साथ उसके जो ऑर्बिट के साथ ऑर्बिट के साथ नहीं मिलता है। और यह क्या है, जो अर्थ है हमारी वह क्या है, एक चक्कर, एक एक राउंड पूरा करने के लिए अपने एक्सिस पर जहाँ पर इसका है वहीं पर जो ये रोटेशन होता है, इसके लिए ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम लगाती है। The period of rotation is known as the earth day. और इसको हम चौबीस घंटे का जो दिन होता है इसे हम क्या कहते हैं, अर्थ डे कहते हैं, जो ये रोटेशन का पीरियड होता है। This is the daily motion of the earth. और यह है जो अर्थ की क्या है, डेली मोशन है। अर्थ क्या है, ये काम रोज करती है। जैसे ये देखो इधर डे और नाइट जो है कैसे बनता है रोटेशन के द्वारा। जैसे अर्थ ये घूमती है तो ये सन है, तो इसके जो हाफ पार्ट में क्या है, लाइट पड़ रही है, और इसका इधर वाला जो पार्ट है यहाँ तक जो लाइट वो नहीं पड़ती। आप अपने सामने एक बॉल लेना और बॉल में टॉर्च की लाइट लगाना, जो टॉर्च के सामने वाला पोर्शन है उसमें क्या लाइट लगेगी, और जो बॉल का पीछे वाला जो पार्ट है, दूसरा पार्ट गोल होता है ना बॉल, उसमें लाइट नहीं पड़ती। इससे इसी तरह जो अर्थ है वो वहाँ भी ऐसा ही होता है। और यहाँ पर क्या है, डे और नाइट जो है डिवाइड की जाती है। What would happen if the earth did not rotate? और अगर जो अर्थ है वह रोटेशन ना करे तो क्या होगा? The portion of the earth facing the sun would always experience day, thus bringing continuous warmth to the region. तो क्या होगा कि जो अर्थ के एक पार्ट में क्या होगा, उस भाग में इसके कारण दिन ही होगा और लगातार वहाँ क्या है, गर्म गर्मी होती रहेगी, वह वार्म होता रहेगा वो रीजन जिस साइड पे सन की लाइट पड़ेगी।
The other half would remain in darkness and be freezing cold all the time. और जो दूसरा हाफ पोर्शन है अर्थ का, वहाँ क्या है, वहाँ पे डार्कनेस ही, अंधेरा ही रहेगा और क्या होगा, जो वह ज़्यादा ठंडा होता रहेगा, फ्रीज, फ्रीजिंग कोल्ड होता रहेगा। Life would not have been possible in such extreme condition. और इस कंडीशन में क्या है, लाइफ जो है वह क्या होगी, पॉसिबल नहीं हो पाएगी। The second motion of the earth around the sun in its orbit is called revolution. और जो अर्थ का सेकंड मोशन है, दूसरी जो गति है जो सन के चारों ओर चक्कर काटती है, उसे हम क्या कहते हैं, ऑर्बिट के चारों ओर चक्कर काटती है, वह कहलाता है रेवोल्यूशन, यानी परिक्रमण, परिक्रमा करना किसी भी चीज़ की। It takes 365 and half days one year to revolve around the sun. मतलब क्या है, वह जो अर्थ है वह सूर्य के और एक अपना अराउंड, अराउंड पूरा करने के लिए क्या 365 और आधा दिन का टाइम लगाती है। We considered a year as consisting of 365 day only and ignore 6 hours for the sake of convenience. और क्या है, हम लोग क्या करते हैं, वर्ष जो है एक ईयर का वो क्या है 365 डे ही काउंट करते हैं। जो, जो हमारे 6 आवर्स बच जाते हैं उसको हम इसमें ऐड नहीं करते हैं। उसको जब हम ऐड करते हैं वो करते हैं जो हमारा अगला लीप ईयर बनता है 4 साल बाद जो आता है। जैसे अभी 2020 हमारा लीप ईयर था। देखो यह है सन, ठीक है, और ये अर्थ। अर्थ जो है वह स्प्रिंग के जैसे है, यह ऐसे जो है रोटेशन रेवोल्यूशन होता है, इसका रेगुलेट करती है अर्थ के चारों ओर ये घूमती है। और यह यहाँ से घूमना शुरू करती है, वेस्ट टू ईस्ट की ओर घूमती है, ठीक है। 6 hours saved every year are added to make one day 44 hours over a span of 4 years. मतलब इसका क्या है कि हम 6 घंटे का मिलाकर 24 घंटे के बराबर हो जाता है, तो क्या होता है, this surplus day is added और to the month of February. और जो यह एक दिन बनता है 24 घंटे का, उसे हम फरवरी मंथ में 4 साल के बाद ऐड करते हैं, जिसे हम कहते हैं दस every fourth year February is 29 days instead of 20 days. और जो ऐसे तो फरवरी के 28 डे होते हैं, लेकिन जो फोर्थ ईयर के बाद फरवरी का जो मंथ आता है उसमें 29 डे आते हैं। और Such a year with sixty six days called a leap year. और उस टाइम क्या होता है, चार साल के बाद एक एक साल, उस साल जो है थ्री सिक्सटी सिक्स डे होता है वन ईयर में, उसे हम कहते हैं लीप ईयर जो है हम उसे कहते हैं। Find out when will the next leap year be. अब क्या है, पता लगाइए कि अगला जो अभी ट्वेंटी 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 जो हमारा क्या है लीप ईयर से लीप ईयर है, तो अब आपको पता लगाना है कि जो अब अगला हमारा लीप ईयर होगा वो कौन सा होगा। A year from the figure three point three it it is clear that the earth is going around the sun in an elliptical orbit. जो क्या है, अब आप थ्री पॉइंट थ्री थ्री का जो हमारा चित्र है उसको देखें और देखें कि जो हमारी अर्थ है वो क्या है, सूर्य के चक्कर दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य का चक्कर लगाती है, जो सूर्य के चारों ओर क्या है अराउंड करती है। Notice that throughout its orbit the earth is inclined in the same direction. और नोटिस ध्यान दें कि जो अर्थ है वह क्या है, कक्ष की एक ही दिशा में क्या है झुकी हुई है। मतलब जो हमारा ये देखो इधर अर्थ क्या है, इसी साइड को क्या है जो है वह क्या है इंक्लाइन है, झुकी हुई है, या इधर से रोटेट हो रही है देखो, लेकिन इसका जो झुकी हुई है ये थ्री सिक्सटी सिक्स डिग्री पर ये इस तरह से झुकी है, इसी साइड को, एक ही साइड यानी कि हमारी ये ईस्ट की साइड को झुकी हुई है। A year is usually divide into summer, winter, spring and autumn season. और क्या है हमारा जो एक वर्ष है वह उसको क्या है फोर सीजन में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है, summer, winter, winter, spring and autumn season. मतलब क्या है, सर्दी, गर्मी, बसंत व शरद ऋतुओं में इसको बांटा दिया जाता है। Season change due to the change in the position of the earth around the sun. और जो सीजन है वह चेंज कब होता है, जब जो अर्थ है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में क्या होता है, चेंजेस होता है, तो वहाँ पे क्या है सीजन भी चेंज होते रहते हैं। जैसे यह है हमारा, जैसे सन ईस्ट से आ रहा है तो इधर क्या होगा, ये ऑटमन सीजन है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, जैसे ये बीच में आया तो समर, यहाँ पे फिर ऑटम, ठीक है, फिर summer in the southern hemisphere, winter season, ठीक, ऐसे ऐसे जो है यहाँ पे सीजन बनते रहते हैं। Look at the figure 3.3, you will see the that on twenty first June the north hemisphere is tilted towards the sun. देखेंगे कि जो यहाँ पे देखिए ज़रा, जो ये हमारा है Twenty one June. Southern hemisphere, northern hemisphere में क्या है, यह है गोलार्ध इक्कीस जून की क्या है तरफ झुका हुआ है। किसकी तरफ झुका हुआ है ये? सन की ओर झुका हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। The ray of the sun fall directly on the Tropic of Cancer. इस टाइम क्या है, जो सन की रेज है, किरणें, वो क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर डायरेक्ट पड़ती है। As a result these areas receive more heat, और इसके कारण जो इस एरिया में है वो बहुत ज़्यादा हीट जो रिसीव की जाती है। द सन आर स्लेंटिंग, और क्या होता है, the areas near the pole receive less heat as the air of the sun are slanting. और क्या है, इसके परिणाम स्वरूप वहाँ पे गर्मी अधिक होती है। और जो इसके पोल्स के पास है, ध्रुवों के पास वाले जो एरिया में, वहाँ कम क्या होती है, कम रेस पड़ती है, हीट कम होती है, लेस हीट जो वहाँ पड़ती है, क्योंकि सूर्य क्या है, किसकी ओर झुका हुआ, तिरछी पड़ती है, क्योंकि सूर्य की किरणें वहाँ पर क्या है, स्लेंटिंग पड़ती है। The north pole is inclined towards the sun and the place beyond the Arctic Circle experience continuous daylight for about six month. और क्या होता है, छः महीने तक लगातार वहाँ पे जो आर्कटिक सर्कल है वहाँ पे जो है दिन होता है और छः महीने की वहाँ रात होती है। Since a large portion of the north hemisphere is getting light from the sun, it is summer in the regions north of the equator. और क्या होता है, इसलिए इसलिए जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है वहाँ पे बहुत बड़े भाग में जो है सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है और वहाँ जो हमारा इक्वेटर है, विषुवत जो वृत्त है, उत्तरी उसके नॉर्दर्न भाग में क्या होती है, गर्मी का मौसम उस टाइम होता है। The large the longest day and the shortest night at this place occur on twenty first June. और इस प्लेस में क्या होता है, ट्वेंटी फर्स्ट जून को सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रात होती है। At this time in the southern hemisphere all these condition are reversed. और क्या होता है, जो साउदर्न हेमिस्फीयर में है वहाँ इसका उल्टा होता है। जहाँ पे वहाँ पे क्या होता है कि ट्वेंटी फर्स्ट डे को सबसे बड़ी, जून को सबसे बड़ी रात और सबसे छोटा दिन होता है। It is winter season there, और वहाँ पे इस टाइम क्या होता है, विंटर सीजन होता है। The nights are longer than the days, जो नाइट है वो क्या है, लंबी होती है किससे, डे के अकॉर्डिंग, रातें ज़्यादा बड़ी होती है। This portion of the earth is called the summer solstice, और इस पोर्शन को क्या है, समर सोलस्टिक पोर्शन कहा जाता है। On 22 December the Tropic of Capricorn receive direct ray of the sun as the south pole tilts towards it. और 22 दिसंबर को क्या है, जो हमारा साउथ पोल है, दक्षिण ध्रुव है, वहाँ पर जो क्या होता है, सूर्य की ओर झुका हुआ है। 26 दिसंबर को, 22 दिसंबर को वह सूर्य की ओर झुका होता है। तो उस टाइम पे क्या होता है, वहाँ पे जो सन की रे वो डायरेक्ट पड़ती है। As the sun ray fall vertically at the Tropic of Capricorn 23 and half degree south, a large portion of the southern hemisphere gets light. और उस टाइम पे जो साउदर्न हेमिस्फीयर है वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रकाश भाग पड़ता है, वहाँ पर लाइट होती है। Therefore it is summer in the southern hemisphere with longer day and shortest night. और उस टाइम इसके कारण उस टाइम पे क्या है, वहाँ पे दिसंबर में क्या होता है, साउदर्न हेमिस्फीयर में बड़ी बड़े दिन होते हैं, लॉन्ग लॉन्गर डे और छोटी रातें होती है। The reverse happens in the northern hemisphere, और इसके उल्टा क्या होता है, उस टाइम नॉर्थ पोल पे होता है। This portion of the earth is called the winter solstice, और उस टाइम वहाँ पे क्या होता है, विंटर सीजन होता है। Do you know that Christmas is celebrate in Australia in the summer season? क्या आप जानते हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया में वहाँ पे जो क्रिसमस मनाया जाता है वो है विंटर सीजन में मनाया जाता है। वहाँ ऑस्ट्रेलिया में क्या है, समर सीजन में क्रिसमस मनाया जाता है। कि अगर आपसे पूछा जाए कि how we celebrate the Christmas in summer, तो आपका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में समर में जो है वह क्या मनाया जाता है, क्रिसमस मनाया जाता है। On twenty first March and September twenty third direct ray of the sun fall on the equator. और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च और थर्टी थर्ड दिसंबर को क्या है, जो सन की रेज है वह डायरेक्ट इक्वेटर विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है, डायरेक्ट पड़ती है। At this portion neither of the pole is tilt toward the sun, so the whole earth experience equal day and equal night. और इस पर इस जो पोर्शन में क्या होता है, अवस्था में कोई भी जो हमारा पोल है, ध्रुव है, वह क्या है, सूर्य की ओर झुका हुआ नहीं होता है।
मतलब क्या होता है ऐसे सिचुएशन में वहाँ पर डे एंड नाइट क्या होता है, सेम होता है, बराबर इक्वल होते हैं। This is called an equinox और इसको हम क्या कहते हैं, विषुव कहते हैं, यूनक्स कहा जाता है। On twenty third September it is autumn season in the northern hemisphere and spring season in the southern hemisphere. और ट्वेंटी थ्री थर्ड सितंबर में क्या होता है, जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, उत्तरी जो गोलार्ध है, वहाँ पे क्या होती है, स्प्रिंग सीजन होता है, शरद ऋतु होती है। और द साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है ऑटमन सीजन होता है, और जो साउदर्न हेमिस्फीयर में वहाँ होता है हमारा स्प्रिंग सीजन होता है, शरद ऋतु वहाँ होती है। और उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिण गोलार्ध में होती है हमारी शरद ऋतु, और उत्तरी गोलार्ध में होती है शरद ऋतु, और दक्षिण गोलार्ध में होता है हमारा बसंत ऋतु, स्प्रिंग्स जो सीजन होता है। The opposite of is the case on twenty first March. इसके ये ट्वेंटी फर्स्ट मार्च में क्या है, इसके विपरीत होता है। When it is spring in the north hemisphere and autumn in the southern hemisphere. क्या होता है, जो स्प्रिंग सीजन है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होगा और ऑटमन सीजन साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है। Thus you find that there are day and night and change in the season because of the rotation and revolution of the earth respectively. और इसमें क्या होता है, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो हमारी अर्थ का जो रोटेशन है वह है, रोटेशन एंड रेवोल्यूशन है वह क्या है, दिन और रात तथा जो हमारे सीजन है इसको चेंज करता है। तो यह था हमारा चैप्टर। अब हम नेक्स्ट चैप्टर अगली वीडियो में।